कांग्रेस ने हिमाचल को दिया धोखा। खजाना खाली होने से सैलरी पर संकट। 18 महीने में 19,000 करोड़ का कर्ज। वित्त विभाग से लगाई स्पेशल गुहार। नमस्कार, टर्निंग पॉइंट में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। लोकसभा चुनाव में लोगों से झूठ बोलकर और उन्हें गुमराह करके जिस तरह से कांग्रेस ने वोट हासिल किया, उसके नतीजे कुछ ही दिनों में सबके सामने आ गए। अब हिमाचल में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिल रहा है। दरअसल Congress पार्टी ने जब से हिमाचल प्रदेश की सत्ता संभाली है, राज्य लगातार कर्ज के बोझ के तले दबता जा रहा है। अब पूरी तरह से केंद्र सरकार पर निर्भर हिमाचल प्रदेश की परेशानी बढ़ती हुई नजर आ रही है। कर्ज के बोझ तले दबे हिमाचल प्रदेश में आने वाले वक्त में वित्त संकट बढ़ सकता है। हिमाचल प्रदेश में सत्ता पाने के लिए कांग्रेस की तरफ से किया गया पुरानी पेंशन स्कीम ओपीएस का वादा राज्य की आर्थिक स्थिति पर भारी पड़ने वाला है। ओपीएस की वजह से राज्य पर आर्थिक बोझ दोगुना हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश सरकार पर मौजूदा वक्त में पिचासी हजार करोड़ रुपए से ज्यादा का कर्ज हो चुका है। हालात यह है कि खजाना खाली होने से सैलरी पर संकट आ गया है और कर्ज चुकाने के लिए भी राज्य सरकार को कर्ज ही लेना पड़ रहा है। कांग्रेस सरकार ने बीते डेढ़ साल में ही लगभग उन्नीस हजार करोड़ रुपए का कर्ज राज्य पर चढ़ा दिया है। अगले वित्त साल से पहले ही कर्ज का आंकड़ा एक लाख करोड़ रुपए को पार कर जाएगा। पेंशन पर खर्च होगा लगभग दोगुना। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक राज्य की कांग्रेस सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग की टीम को बताया कि आने वाले सालों में उसका पेंशन पर होने वाला खर्च लगभग दोगुना हो जाएगा। ये नई पेंशन स्कीम में शामिल कर्मचारियों के पुरानी पेंशन स्कीम में शामिल हो जाने के कारण होगा। हिमाचल प्रदेश पर पड़ने वाले आर्थिक बोझ के बीच राज्य के मुख्यमंत्री Sukhvinder Singh Sukkhu ने सोलहवें वित्त आयोग से मदद की मांग की है। पेंशन पर वर्तमान में लगभग दस हजार करोड़ रुपए खर्च। राज्य सरकार ने बताया है कि साल 2030-31 तक उसका पेंशन पर होने वाला खर्च 19,728 करोड़ रुपए हो जाएगा। ये वर्तमान में लगभग दस हजार करोड़ रुपए से भी कम है। वित्त साल 2026-27 से 2030-31 के बीच कुल नब्बे हजार करोड़ रुपए का खर्च हिमाचल प्रदेश को पेंशन पर ही करना पड़ेगा। कांग्रेस के ओपीएस के वादे से राज्य के अन्य विकास कार्यों के बजट पर कटौती होने की आशंका है। ऐसा इसीलिए है क्योंकि राज्य के बजट में पहले पेंशन का हिस्सा मात्र तेरह प्रतिशत था, जो कि ओपीएस के बाद बढ़कर सत्रह प्रतिशत हो जाएगा। पुरानी पेंशन के कारण होने वाला ये खर्च राज्य सरकार के कर्मचारियों को दी जाने वाली तनख्वाह पर खर्च के लगभग बराबर होगा। 2026-27 में राज्य सरकार अपने कर्मचारियों को बीस हजार छह सौ उनतालीस करोड़ रुपए तनख्वाह देगी। 2026-27 में दी जाने वाली पेंशन की धनराशि सोलह हजार सात सौ अट्ठाईस रुपए करोड़ होगी। राज्य में पेंशन पाने वालों की संख्या भी आने वाले सालों में नौकरी कर रहे कर्मचारियों से ज्यादा हो जाने के कयास हैं। वहीं यह भी बात सामने आई है कि 2030-31 तक राज्य में दो लाख अड़तीस हजार पेंशनर हो जाएंगे। ये संख्या आने वाले समय में राज्य कर्मचारियों से भी अधिक होगी, क्योंकि औसत हर साल दस हजार कर्मचारी रिटायर हो रहे हैं। इसकी तुलना में नए कर्मचारी भर्ती नहीं हो रहे। Himachal Pradesh को 2026-27 से 2030-31 के बीच तनख्वाह और पेंशन पर कुल मिलाकर दो दशमलव ग्यारह लाख करोड़ रुपए खर्च करने पड़ेंगे। राज्य सरकार की आर्थिक स्थिति को देखते हुए ये अनुमान लगाया गया है कि वो इस बोझ को अकेले सहन नहीं कर पाएगी। इसके लिए उसे विशेष मदद की जरूरत होगी। ओपीएस के कारण Himachal Pradesh पर पड़ने वाले आर्थिक बोझ के बीच राज्य के मुख्यमंत्री खुद Sukhvinder Singh Sukkhu ने सोलहवें वित्त आयोग से मदद की मांग भी कर दी है। उन्होंने कहा है कि राज्य को विकास के लिए विशेष आर्थिक मदद दी जाए। मुख्यमंत्री ने खुद माना है कि उसके राज्य को कर्ज चुकाने के लिए ही नया कर्ज लेना पड़ रहा है। राज्य का कर्ज उसकी जीडीपी का 40 प्रतिशत से अधिक हो चुका है। उसका राजकोषीय घाटा भी जीडीपी के 5 प्रतिशत के ऊपर है, जबकि नियमों के मुताबिक किसी भी राज्य का कर्ज जीडीपी का 20 प्रतिशत जबकि राजकोषीय घाटा 3 प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। 18 महीने में राज्य पर चढ़ा 19,000 करोड़ रुपए का कर्ज। कांग्रेस ने 2022 के हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव में जोर शोर से पुरानी पेंशन स्कीम का वादा किया था। हालांकि अब इसके दुष्परिणाम सामने देखने को मिले हैं। आर्थिक बोझ के कारण राज्य की अर्थव्यवस्था चरमराने के संकेत मिल रहे हैं। इन सब के बीच कांग्रेस सरकार का धुआंधार तरीके से कर्ज लेने का मुद्दा भी जोर पकड़ रहा है। Himachal Pradesh पर वर्तमान में अट्ठासी हजार करोड़ रुपए से भी अधिक का कर्ज है। कांग्रेस सरकार बीते डेढ़ सालों में ही लगभग उन्नीस हजार करोड़ रुपए का कर्ज राज्य पर चढ़ा दिया है। हिमाचल पर चढ़ चुका नब्बे हजार करोड़ रुपए का कर्ज। हिमाचल की हालत भी पड़ोसी राज्य पंजाब की तरह हो रही है। पंजाब सरकार पर साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का ऋण है, तो हिमाचल पर भी नब्बे हजार करोड़ का चढ़ चुका है। पंजाब की अनुमानित संख्या तीन करोड़ सत्रह लाख है, तो वहां पर हर व्यक्ति पर करीब एक लाख बारह हजार रुपए का ऋण है।
हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या करीब 70 लाख है। ऐसे में यहाँ पर प्रति व्यक्ति पर लगभग एक लाख अट्ठाईस हजार पाँच सौ इकहत्तर रुपए का ऋण है। इस तरह जनसंख्या से तुलना करें तो प्रदेश में प्रति व्यक्ति ऋण पंजाब से भी ज्यादा है। भारत में राजनीतिक दलों के बीच मुफ्त की घोषणाओं का चलन पिछले कुछ सालों में तेजी से बढ़ा है। इस मुद्दे पर विदेशी एजेंसियों के साथ साथ अर्थशास्त्रियों ने चिंता जताई है। सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष अरविंद पनगड़िया ने कहा कि आयोग मुफ्त की रेवड़ियां बांटने और हरित दायरा बढ़ाने के लिए मुआवजे से संबंधित मुद्दों का समाधान करेगा। अरविंद ने हिमाचल प्रदेश सरकार के साथ विचार विमर्श के बाद राज्य की उपेक्षाओं और जरूरतों पर चर्चा की है। उन्होंने कहा कि आयोग मुफ्त की रेवड़ियों के मुद्दे पर भी विचार करेगा, क्योंकि हम जानते हैं कि इनका चलन बढ़ गया है और राज्यों और राजनीतिक दलों के बीच मुफ्त सुविधाएं देने की होड़ मची हुई है। कांग्रेस ने मैनिफेस्टो में 10 गारंटी का किया था वादा। कांग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में सत्ता में आने के बाद 10 गारंटी योजनाओं का वादा किया था। कांग्रेस ने जिन 10 गारंटी योजनाओं के जरिए महिलाओं से लेकर युवाओं तक को रिझाने के लिए पेंशन से लेकर रोजगार तक को शामिल किया था। कांग्रेस ने राज्य के बागवानों को भी अपनी फसल की कीमत लगाने का मौका देने का वादा किया था। पशुपालन को बढ़ावा देने के लिए गोबर खरीद और दूध व्यापार के लिए भी गारंटी में शामिल किया गया था। महंगाई की मार झेल रहे लोगों के लिए बिजली यूनिट भी फ्री देने का वादा किया था। पुरानी पेंशन स्कीम बहाल होगी। महिलाओं को हर महीने पंद्रह सौ रुपए दिए जाएंगे। महंगाई की मार से बचने के लिए राज्य में 300 यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी। बेरोजगारी से निपटने के लिए युवाओं को 5 लाख रोजगार की सौगात दी जाएगी। बागवानों के फलों की कीमत तय करने का अधिकार होगा। युवाओं के लिए 680 करोड़ का स्टार्टअप फंड भी जारी किया जाएगा। मोबाइल क्लिनिक से हर गांव-गांव तक पहुंचेगी स्वास्थ्य सुविधाएं और मुफ्त इलाज। हर विधानसभा में खुलेंगे 4 इंग्लिश मीडियम स्कूल। गाय भैंस पालकों से हर दिन 10 लीटर दूध खरीदा जाएगा। 2 रुपए किलो में गोबर की खरीद दी जाएगी। Congress पार्टी ने अपने चुनावी घोषणा पत्र में सरकारी कर्मियों से पुरानी पेंशन बहाल करने का वादा किया था। हिमाचल प्रदेश में तकरीबन हर विधानसभा क्षेत्र में 10-15 हजार सरकारी कर्मचारी हैं। सेवारत और रिटायर्ड कर्मियों की संख्या देखें तो वह लगभग साढ़े चार लाख के आसपास है। हर साल 15-20 प्रतिशत कर्मी रिटायर होते हैं तो कुछ नए पद भी भरे जाते हैं। हिमाचल प्रदेश में मौजूदा स्थितियों में पुरानी पेंशन लागू होती है तो हर साल सरकारी खजाने पर लगभग 600 करोड़ रुपए का अतिरिक्त भार पड़ेगा। पुरानी पेंशन के केवल बेसिक तय होता है, इसमें डीआर महंगाई राहत जुड़ती रहती है। पे कमीशन के जरिए पेंशन रिवाइज होती रहती है। अगर पेंशन का डीआर बकाया है तो उसका एरियर मिल जाता है। ऐसे में हिमाचल प्रदेश की सरकार का खर्च बढ़ जाएगा। महिलाओं को 1500 रुपए मतलब 2700 करोड़ सालाना चाहिए।
हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की 10 गारंटियों में महिलाओं के लिए भी घोषणा की गई थी। इसमें कहा गया था कि 18 से 60 साल की आयु की महिलाओं को हर महीने 1500 रुपए की सुनिश्चित आय दी जाएगी। विधानसभा चुनाव के आंकड़ों के मुताबिक हिमाचल प्रदेश में महिलाओं की संख्या सत्ताईस लाख छत्तीस हजार तीन सौ छह है। इसमें से इक्कीस लाख एक हजार चार सौ तिरासी महिलाओं ने वोट डाला है। क्योंकि इस गारंटी में शामिल होने के लिए आयु तय की गई है, ऐसे में 15 लाख महिलाएं भी ये राशि लेने के लिए योग्य हैं। तो इसके लिए हर महीने 225 करोड़ रुपए खर्च होंगे। इसके लिए सरकारी खजाने पर सालाना 2700 करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। कांग्रेस घोषणा पत्र के मुताबिक प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र में 10 करोड़ रुपए की स्टार्टअप निधि प्रदान की जाएगी। इसके लिए भी 680 करोड़ रुपए जुटाने होंगे। 5 लाख युवाओं को नौकरी देनी होगी। गाय भैंस पालकों से रोजाना 10 लीटर दूध खरीदना है। सरकार जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए 2 रुपए किलो गोबर खरीदेगी, इस पर भी खर्च आएगा। हर विधानसभा क्षेत्र में 4 अंग्रेजी मीडियम वाले स्कूल खुलेंगे। हर गांव में अस्पताल की गाड़ी पहुंचेगी। हर महीने 300 यूनिट बिजली फ्री मिलेगी। इन सभी कार्यों के लिए अतिरिक्त बजट का इंतजाम करना होगा। हिमाचल में कांग्रेस की सरकार बनते ही मुख्यमंत्री Sukhvinder Singh Sukkhu को पता चल गया है कि जो गारंटी दी गई थी वो अभी पूरी नहीं की जा सकती है। इसके बाद उन्होंने कहा कि अब संसाधन होने पर सरकार महिलाओं 1500 रुपए देगी। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने शपथ ग्रहण समारोह के बाद कहा कि हम जनता की उम्मीदों और किए गए वादों को पूरा करेंगे। हम इसे पहली कैबिनेट बैठक में करेंगे। कर्मचारियों के लिए ओपीएस, महिलाओं के लिए 1500 रुपए, 1 लाख नौकरियां प्रियंका गांधी जी ने जो घोषणा की है ये सब लागू हो जाएंगी। वहीं एक अन्य वीडियो में सीएम सुक्खू ने एक टीवी इंटरव्यू के दौरान कहा कि हमने वादा किया था, इसलिए हम व्यवस्था करनी होगी। वर्तमान में हम 60 साल से अधिक आयु के सभी पुरुषों और महिलाओं को 1500 रुपए दे रहे हैं। अब हमें करना होगा 18 से 60 साल की महिलाओं को दे और हम उस दिशा में सोच रहे हैं। हमने एक महीने में इसे पूरा करने का वादा नहीं किया है, हमने 5 साल के लिए वादा किया है और हमारी गारंटी योजना 5 साल के लिए है। हमारे संसाधन बढ़ रहे हैं और फिर हम उन्हें 1500 रुपए दे सकते हैं। चुनाव से पहले कांग्रेस ने कहा था कि सरकार बनने पर पहली कैबिनेट की बैठक में पुरानी पेंशन योजना, 1 लाख नौकरियां, महिलाओं को 1500 रुपए देने का जो वादा किया है उसे हम लागू करेंगे। सरकार बन जाने के बाद मुख्यमंत्री Sukhvinder Singh Sukkhu ने कहा कि हमने कोई एक महीने का वादा नहीं किया है, हमने 5 साल का वादा किया है। हमारी गारंटी योजना 5 साल की है। संसाधन बढ़ने पर ही 18 से 60 साल की महिलाओं को 1500 रुपए जाए, दिए जाएंगे। Congress पार्टी अब कह रही है हमने कोई एक महीने में देने का वादा नहीं किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था कि रेवड़ी कल्चर देश के विकास के लिए बहुत खतरनाक है। उन्होंने देशवासियों से रेवड़ी कल्चर से सावधान रहने की बात कही थी क्योंकि ये देश के लिए घातक है।
पीएम मोदी ने कहा था कि हमारे बुजुर्गों ने कहा था कि आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया वाली नीति सही नहीं है। आमदनी से ज्यादा खर्च करने पर आम आदमी हो या सरकार कर्ज के बोझ के तले दब जाती है। ऐसे में ना तो व्यक्ति का विकास हो सकता है और न ही सरकारें लोगों के जीवन को आसान बनाने के लिए विकास कार्य करवा सकती है। लेकिन अब अपनी गारंटियों को पूरी करने के चक्कर में कांग्रेस ने हिमाचल प्रदेश को गड्ढे में धकेल दिया है। टर्निंग पॉइंट में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।